हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। और ये सिर्फ और सिर्फ तीन रुपये का जो स्टॉक था, उस स्टॉक ने बहुत ज़बरदस्त रिटर्न्स हमारे सभी आ, पूरे MARKET MOVER फैमिली को ज़बरदस्त रिटर्न्स निकाल के दिया। ये स्टॉक तीन रुपये चार रुपये पे ट्रेड करने लगा था। जब ये स्टॉक पच्चीस रुपये का लेवल को क्रॉस कर रहा था, एक अच्छी वॉल्यूम के साथ में ज़बरदस्त वॉल्यूम इस स्टॉक पे आपको देखने को मिला है। कौन से टाइम में ये स्टॉक सबसे ज़्यादा वॉल्यूम दिखा रहा था? 2020 के लास्ट और 2021 के स्टार्टिंग पे, बिकॉज 2021 के बाद में इनके बिजनेस में आया बहुत ही बड़ा शानदार अपॉर्चुनिटी। और ये देख लीजिए, ये है स्टॉक का नाम। स्टॉक का नाम है एच एफ सी एल। मैं पच्चीस रुपये से इस स्टॉक को आपके सामने रख रहा हूँ और आपको मैं एक ही चीज़ के लिए इस स्टॉक को आपके सामने रख रहा था, वो था optical fibres and optical fibres cable. ये बिजनेस इनका टेलीकम्युनिकेशन सेक्टर का सबसे तगड़ा आउटलुक 2020, 2021 और 2022 में देखने को मिला। कैसे? तो अगर आप स्क्रीन पे देखेंगे इस स्टॉक की कहानी तो आपको नज़र आएगा, एक मिनट, एच एफ सी एल आप देख पाएंगे कि जो इनका बिजनेस था, देखिए ऐसे तो इनके पास में और भी रेवेन्यू जनरेट करने के बहुत सारे ऑप्शन हैं, बट सबसे ज़्यादा इनका जो कोर पोर्टफोलियो हो वो टेलीकॉम कम्युनिकेशन को प्रोवाइड करवाने वाली सर्विसेज है, जिसमें सबसे पहला ऑप्टिकल फाइबर्स आता है। ये कंपनी पब्लिक टेलीकम्युनिकेशन अकाउंट में 76%, डिफेंस कम्युनिकेशन इलेक्ट्रॉनिक्स का 21% और रेलवे की कम्युनिकेशन अकाउंट में इनका लगभग 3% की रेवेन्यू आती है। आ, यहाँ पे देखिए बड़े-बड़े ब्रांड्स, बड़े-बड़े क्लाइंट्स इस कंपनी के बने हुए हैं। ये आपको ज़रूर देखना चाहिए। इतनी डिटेल्स देने के बाद में भी चैनल पे आ, सब्सक्राइबर नहीं आते हैं। देख लीजिए Jio, Tata, Airtel, Vodafone, Nokia और बी एस एन एल और न जाने कितने सारे RailTel, H P C L, P G C, GAIL, Saudi railways and others companies इनके क्लाइंट्स हैं। बहुत ज़बरदस्त, थर्टी प्लस कंट्रीज़ में इतना छोटा स्टॉक। और इसकी जो ओवरऑल आपको देखने को मिलेगा फंडामेंटल्स, तो एक कंपनी है जो डिविडेंड भी देती है, बट एक पैरामीटर्स जो मुझे आ, थोड़ा सा डाउन दिखता है वो है इसके प्रमोटर्स होल्डिंग पे गिरवी रखे हुए शेयर। अब भी ये स्टॉक 85 के लेवल को तोड़ रहा है और देखिए एक ट्रेंड लाइन अगर मैं ड्रॉ करूँ तो इस ट्रेंड लाइन को भी ब्रेक कर रहा है। टेक्निकल एनालिसिस की कुछ चीज़ें अगर आप समझना चाहते हैं तो आप हमारे मेंबरशिप से जुड़ सकते हैं, जहाँ पे मैं कुछ स्टॉक भी अपडेट करता हूँ जिसमें हाईली पोटेंशियल मोमेंटम होती है। हमारा मेंबरशिप एक्सेस करने के लिए हमारे चैनल के नेम का बगल पे ज्वाइन बटन है, उसे क्लिक करते ही आप पेमेंट करते ही आपको दो टेलीग्राम चैनल के लिंक मिलेंगे। देखिए इनकी सेल्स 2020 के बाद में ज़बरदस्त बढ़ी है, जब से जियो इनका क्लाइंट बना। और ये जो 5G का रोल आउट हो रहा, चाहे वो एयरटेल हो, चाहे वो जियो हो, चाहे और भी कंपनीज हैं, जिनको फाइबर ऑप्टिकल्स की ज़रूरत पड़ेगी पड़ेगी। और आने वाला टाइम डिजिटल का है तो फाइबर ऑप्टिकल्स के बिना डिजिटल संभव ही नहीं है, इस चीज़ को ध्यान पे रख के चलिए। और अगर आपने अभी तक इस स्टॉक पे ध्यान नहीं दिया तो ज़रूर ध्यान दीजिए। मुझे ऐसा लगता है कि ये स्टॉक आपको आगे और भी परफॉर्मेंस करके देख सकता है, बट बहुत ज़्यादा पैसा नहीं लगाइएगा, इस चीज़ को दिमाग में रखिएगा। सिर्फ एक अपना पोर्टफोलियो का एक परसेंट हिस्सा दीजिएगा, अगर आपका बड़ा पोर्टफोलियो हो तो एक परसेंट, और नहीं तो दो पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा का पैसा नहीं लगाइएगा, ऐसा मेरा मानना। बाकी देखिए मर्जी आपकी चलेगी। मैं इस स्टॉक पे बाय सेल करने का कोई भी रिकमेंडेशन इस वीडियो के माध्यम से नहीं दे रहा हूँ, बट इस कंपनी का पूरा डिटेल्स मैं आपके सामने रख रहा हूँ, जो मेरा काम है। आप हमारे वीडियो के थ्रू और भी जगहों से अपडेट लीजिए, इनकी आ, पूरी डिटेल्स को पढ़िए, रीड कीजिए, अगर आपको लगे तभी इस स्टॉक पे बनिएगा। अदरवाइज़ बहुत सारे लार्ज कैप स्टॉक है जहाँ पे पैसे को सेफ एंड सुरक्षित रख के इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है। ये ओवरऑल होल्डिंग है, एफ I S की होल्डिंग 6.7% की। देखिए एफ I S माल उठा रखे हैं, डी I S ने भी माल उठा रखा, पब्लिक होल्डिंग यहाँ पे 51% है। ये थोड़ी चिंता की बात है। अगर मैं यहाँ पे अदर्स में जाऊँगा तो अदर्स में यहाँ पे कोई चेंजेस नहीं दिख रहे हैं। मुझे लगता है कि सितंबर के बाद में, इसके बाद की जो क्वार्टर्स की रिजल्ट आएंगी तब आपको पूरा पता चलेगा कि अदर में कौन से ऐसे लोग यहाँ पे बने हुए हैं। तो ये ओवरऑल डिटेल्स है एच एफ सी एल का। मुझे लगता है इनका जो सबसे बड़ा बिजनेस बढ़ाने का और आगे की होप की जो बिज़नेस है वो OPTICAL FIBRE और ऑप्टिकल फाइबर्स केबल के वजह से ही आपको देखने को मिलेगा। Optical fibres, WiFi systems, microwave radios, routers, ये सारी चीज़ें ये कंपनी प्रोवाइड करवाती है। तो मतलब टेलीकम्युनिकेशन की सभी प्रोडक्ट्स इनके पास में है जो रेलवे को, जो डिफेंस को और जो टेलीकम्युनिकेशन को प्रोवाइड करवाती थी। ये मेनली डिटेल्स थी। अगर ये स्टॉक आपको पसंद आए तो अपने एनालिसिस के साथ में इस स्टॉक पे बन सकते हैं। और मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे। इसी तरह की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.